आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ बहुत ज़्यादा टेस्टी और चटपटे मोमोज़ की रेसिपी। जैसे कि मोमोज़ सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और इनको देखकर तो मुंह में पानी ज़रूर आ रहा होगा। घर पे बने इन मोमोज़ का टेस्ट यकीन मानिए इतना ज़्यादा यमी होता है कि आपको ठेले के मोमो का टेस्ट भी फीका लगेगा। तो स्वागत है आप सभी का मेरे channel healthy and tasty food recipe में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मोमोज़ की स्टफिंग कई प्रकार से होती है, जैसे पनीर, वेज या नॉन वेज भी कई लोग स्टफिंग करते हैं, लेकिन आज मैं यहाँ पे सोयाबीन मोमोज़ बनाने वाली हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक गिलास गर्म पानी किया है और उसमें मैंने एक कटोरी भर के सोयाबीन ऐड कर ली है। सोयाबीन हमारी पानी में अच्छे से डिप होनी चाहिए और यहाँ पे मैंने इसको 10 मिनट के लिए छोड़ दिया है। स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का प्याज, हरी मिर्ची, लहसुन की कलियाँ और अदरक को बारीक चॉप कर दिया है। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पे मुझे एक अच्छा सा डो बना के तैयार करना है। डो बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 कटोरी भर के मैदा यूज़ किया है और जिस तरह हम गुजिया के लिए डो बनाते हैं उसी तरह हमने मोमोज़ के लिए भी यहाँ पे डो बना के तैयार करना है। आधे चम्मच के बराबर यहाँ पे मैंने नमक ऐड किया है और 1 चम्मच के बराबर यहाँ पे मैंने ऑयल ऐड किया है। अब इन सबको हमने अच्छे से मिक्स करना है। और यहाँ पे मैदा गूँथने के लिए मैंने हल्का सा गुनगुना पानी का यूज़ किया है और हमको पानी थोड़ा थोड़ा डालकर ही यहाँ पे मैदे को गूँथना है, एकदम से ज़्यादा पानी नहीं डालना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। अब यहाँ पे मेरा डो बन के तैयार है। अब इसमें हमने हल्के से तेल लगाकर इसको कम से कम 20 मिनट तक छोड़ देना है, लेकिन इसको ढककर ही रखना है ताकि ये ड्राई ना हो। अब यहाँ पे मेरी सोयाबीन बड़ी एकदम सॉफ्ट होकर तैयार है। इसका पानी हमने अच्छे से निचोड़ के इसको ग्राइंड करना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए और हमने इसको बारीक ग्राइंड नहीं करना है, इसको हमने मोटा मोटा ही ग्राइंड करना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि मैंने इसको कितना मोटा ग्राइंड किया है। बिल्कुल बारीक ग्राइंड करोगे तो टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। अब हमने स्टफिंग के लिए इन सबको फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैंने 1 चम्मच के बराबर ऑयल ऐड किया है। इसमें ज़्यादा ऑयल बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। ऑयल गर्म हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे और अदरक ऐड कर दिया है। इनको हमने कुछ सेकंड तक पकाना है ताकि इनका कच्चापन चला जाए। अब यहाँ पे मैंने साथ साथ में मिर्ची ऐड कर ली है और मिर्ची को भी हमने कम से कम 5-6 सेकंड तक तेल में पका के रखना है। इसके बाद मैंने यहाँ पे प्याज ऐड कर ली है और प्याज को हमने बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसका थोड़ा सा कच्चापन रहना चाहिए। प्याज में हल्का सा कच्चापन रहने से क्या होता है ना कि जो मोमोज़ की स्टफिंग है ना उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। यहाँ पे मैंने सोयाबीन भी ऐड कर ली है। इन दोनों को हमने अच्छे से मिक्स करना है और गैस का फ्लेम हमने लो रखना है। अब यहाँ पे मैंने 1 चम्मच के बराबर सोया सॉस ऐड किया है। ज़्यादा सोया सॉस बिल्कुल भी ऐड ना करें।
इससे बस हल्का सा क्या होता है ना कि स्टफिंग का कलर चेंज हो जाता है। और यहाँ पे मैंने स्वाद अनुसार नमक ऐड किया है। ध्यान रखिए कि हमने जो मैदे का डो बनाया है उसमें भी नमक ऐड किया है और सोया सॉस में भी नमक रहता है, तो नमक यहाँ पे थोड़ा कम ऐड करें। साथ में मैंने यहाँ पे काली मिर्ची का पाउडर भी ऐड किया है, अगर आपके पास है तो यूज़ करें, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो। अब हमने यहाँ पे सबको अच्छे से मिक्स करके कम से कम 1 से 1.5 मिनट तक लो फ्लेम पे पकाना है। अब यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा खट्टापन लाने के लिए नींबू का रस ऐड किया है। अगर आपके पास सिरका है तो आप सिरका भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पे धनिया पत्ती ऐड कर ली है। इन सबको अच्छे से मिक्स करके मैंने एक बाउल में निकाल दिया। तो आप देख सकते हो कि हमारी स्टफिंग कितनी बढ़िया लग रही है। अब हमने इसको ठंडा करने के लिए रख देना है। गर्म स्टफिंग का यूज़ बिल्कुल भी ना करें। अब मेरा यहाँ पे डो बनके भी तैयार है। इसको मैंने 2 पार्ट में डिवाइड कर दिया है। और यहाँ पे मैंने लोई बेलने के लिए चकले की जगह थाली का यूज़ किया है, क्योंकि थाली में लोइयाँ बहुत अच्छे से बेली जाती हैं और हमें एक्स्ट्रा आटे की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे मैंने छोटी छोटी लोई बना के तैयार करनी है। लोई जितना हम पूरी के लिए तैयार करते हैं उससे भी छोटी होनी चाहिए। और लोई बनाकर हमको एक बॉल के अंदर कवर करके रखना है, खुले में नहीं रखना है, क्योंकि ये ड्राई हो जाती है और फिर बेलने में प्रॉब्लम आती है। मैंने यहाँ पे पूरी से भी छोटी साइज़ की लोइयाँ बेल के तैयार करनी है और इनका कॉर्नर बिल्कुल भी मोटा नहीं होना है, ये चारों तरफ से पतली होनी चाहिए। इसका लेयर ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि मैंने कितनी पतली लेयर बना के यहाँ पे तैयार की है और ये चारों तरफ से बिल्कुल इक्वल बेला है मैंने, कहीं पे भी मोटा या पतला नहीं है। अब यहाँ पे हम इसमें स्टफिंग ऐड करते हैं। तो आप स्टफिंग कम या ज़्यादा ले सकते हो, लेकिन स्टफिंग जितना ज़्यादा रहेगा मोमोज़ का टेस्ट उतना ज़्यादा अच्छा आएगा। तो आप देख सकते हो कि मोमोज़ का शेप लाने के लिए यहाँ पे मैं पीछे से अंगूठे का हल्का सा सपोर्ट कर रही हूँ और आगे उंगलियों से इसको फोल्ड कर रही हूँ। तो ये बड़ी आसानी से बन के तैयार हो जाता है। मैं आपको यहाँ पे एक और बना के दिखा देती हूँ। थाली में बेलने का एक और फ़ायदा होता है कि हमें इस रोटी को बार बार पलटना नहीं पड़ता है और ये बिना चिपके आसानी से बेली जाती है। आप मोमोज़ को अलग अलग शेप में भी बना सकते हो, जैसे हम मोदक बनाने के लिए शेप यूज़ करते हैं आप वैसे भी यहाँ पे बना सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं पीछे से बिल्कुल स्ट्रेट रख रही हूँ और आगे से इसको फोल्ड कर रही हूँ। इन सारे मोमोज़ को यहाँ पे स्टीम करना है। मेरे पास स्टीमर नहीं है तो मैंने एक घरेलू जुगाड़ बनाया है। यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है, उसमें 2 गिलास के बराबर मैंने पानी गर्म किया है और यहाँ पे मैंने एक छन्नी रखी है। इसको मैंने हल्के से तेल से ग्रीस किया है ताकि यहाँ पे मोमो ना चिपके। अब हमने यहाँ पे मोमोज़ को थोड़े थोड़े डिस्टेंस में सारे मोमोज़ हमने रख लेने हैं और हमने कम से कम 6-7 मिनट तक इनको स्टीम करना है। गैस का फ्लेम यहाँ पे हमारा मीडियम होना चाहिए, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है और हमने इसको ढककर ही पकाना है। 6-7 मिनट यहाँ पे हो गए हैं। तो आप देख सकते हो कि मेरे मोमोज़ स्टीम हो गए हैं और ये कितने बढ़िया लग रहे हैं।
अब हमने यहाँ पे इनको एक एक करके निकाल लेना है और बाकी इसके मोमोज़ भी हमने इसी तरह स्टीम करके रख लेना है और उनको भी हमने कम से कम 6-7 मिनट तक स्टीम करना है। अब जो यहाँ पे मैंने पहले मोमोज़ निकाल दिए थे वो ठंडे हो गए हैं, तो उनको हमने हल्का सा फ्राई करना है। आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे फ्राई पैन पे थोड़ा सा ऑयल ऐड किया है और उनको हल्का सा फ्राई किया है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। यकीन मानिए सब्सक्राइब करने में एक भी पैसा नहीं लगता है, तो बिल्कुल बेझिझक होकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे भी शेयर करें। तो यहाँ पे मैंने चटनी के साथ और मायोनीज़ के साथ यहाँ पे मोमोज सर्व किए हैं। यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी और यमी बने थे, आप भी ज़रूर से ट्राई करें। और आप देख सकते हो कि इतने ज़्यादा अच्छे बने थे कि मेरी बेटी भी बड़े चाव से इनको खा रही है। मेरी बेटी को तो ये मोमोज़ बहुत ज़्यादा पसंद आए। अगर आपको भी मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़रूर से आगे से शेयर करें ताकि इस रेसिपी का मज़ा हर कोई ले। बाहर से आप 50-60 रुपये में 4-5 मोमो ही खा पाते हो, लेकिन घर में आप इससे भी कम खर्चे में बहुत सारे मोमो बना सकते हो और पूरी फैमिली बड़े मज़े से खा सकती है। और इसको बनाने में ना तो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, ना ज़्यादा टाइम लगता है और ना ज़्यादा किसी सामान की ज़रूरत पड़ती है। सारा सामान आपके घर में ईज़िली मिल सकता है। तो आप भी इसको ज़रूर से ट्राई करें।